हेलो बालको, आज हम बात करेंगे science के कुछ वन वर्ड और टू वर्ड क्वेश्चन और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर। किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। इंग्लिश में भी बताऊंगा, हिंदी में बताऊंगा, दोनों मीडियम वाले बच्चे क्वेश्चन के आंसर देंगे और अच्छे से करेंगे। तो मैं पहले मैं physics के क्वेश्चन पूछूंगा, उसके बाद chemistry के और फिर उसके बाद biology के। तो स्टार्ट करें। चलिए, पहला क्वेश्चन, रेजिस्टेंस, प्रतिरोध का मात्रक यूनिट क्या होती है? रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, यूनिट क्या होती है? तो आंसर होगा ओम होता है। क्या होता है? ओम। ठीक है। फिर रेजिस्टिविटी यानी प्रतिरोधकता, नहीं सॉरी, विशिष्ट प्रतिरोध जो जिसको कहते हो आप, हाँ, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी प्रॉपर्टी, हाँ रेजिस्टिविटी कहते हैं इसको, उसकी यूनिट क्या होगी? तो आंसर होगा बेटा ओम मीटर। क्या होगा यूनिट? ओम मीटर, ओम मीटर। ठीक, ये बात ध्यान रखें। इलेक्ट्रिक करंट यानी विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है बेटा? एम्पियर होता है। क्या होता है? एम्पियर। ठीक है। अच्छा, आवर्धन क्षमता मैग्निफिकेशन की यूनिट क्या होगी? इसकी कोई यूनिट नहीं होती है ना बेटा, ये यूनिटलेस है, याद रखें इस बात को। पता चले आप लगा के मीटर पर सेकंड आ जाए, क्योंकि आपके हाथ में आते ही पेन कुछ ना कुछ तो करते ही आप। तो याद रखें आवर्धन क्षमता की कोई भी यूनिट नहीं होती है। ठीक है। फोकस दूरी व वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध है? Relation between focus distance and radius of curvature. Then फिर आंसर बेटा दो तरीके से लिखा हो सकता है। एक लिखा हो सकता है F is equal to F बराबर R by two, R by two, या फिर लिखा हो सकता है आर बराबर टू एफ। ये दो रिलेशन पे फोकस करिएगा बेटा, इस तरह लिखा होगा, आप उसे टिक करिएगा और बाकी सब गलत होंगे, याद रखना इस बात। ये क्वेश्चन पूछा जाता है ज़्यादातर। ठीक है। वो चुंबकीय फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स की यूनिट क्या है? वेबर है। हिंदी में इसे वेबर ही कहते हैं, ये बात का ध्यान रखें बेटा। उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है, हम्म, हाँ, एक लेंस की पावर प्लस 2.0 डायोप्टर है। एक लेंस की पावर 0.2 डायोप्टर है, इसकी पावर, इसकी फोकस डिस्टेंस कितनी होगी, फोकस दूरी कितनी होगी, फोकल लेंथ कितनी होगी। तो आंसर कितना होगा? फॉर्मूला पावर क्या होता है? पावर का फॉर्मूला होता है मतलब कि लेंस की क्षमता का मात्रक वो फॉर्मूला होता है P बराबर hundred upon F in centimetre, ये होता है। बट हमें F तो निकालना है, तो F को इधर लेकर आओ और P को हंड्रेड के नीचे लिखो। P कितना है आपका? प्लस टू पॉइंट जीरो, फिर टू पॉइंट जीरो मतलब टू से डिवाइड कर दो हंड्रेड को, आंसर आएगा फिफ्टी। ठीक है, ये आंसर याद रखना। इस तरह क्वेश्चन बना है कई बार विद्या में, देखिए ऐसे क्वेश्चन दिया हुआ है। बेटा एक होता है वर्ण विक्षेपण, जिसे हम कहते हैं आ, अरे क्या कहते हैं यार, dispersion of light. Dispersion of light, dispersion of light क्या होता है? जब सनलाइट किसी प्रिज्म से पास की जाती है, जब सनलाइट को किसी प्रिज्म से पास किया जाता है तो, तो वह लाइट सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है। तो इस प्रक्रिया के इस प्रोसेस को जो बोलते हैं हम वर्ण विक्षेप, अरे यार डिस्पर्जन कहते हैं। क्या कहते हैं? डिस्पर्जन कहते हैं। इंग्लिश हिंदी में मिक्सअप हो रहा है, थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्योंकि दोनों वीडियो बनाने से बड़ा डिफिकल्ट हो पा रहा है मेरे लिए, इसलिए मैं इंग्लिश और हिंदी दोनों बोल रहा हूँ। तो डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होती है? When light enters through prism it split in seven colours. ठीक, जब लाइट पास थ्रू इंटर नहीं, pass through prism it split in seven colours. तो लाइट जब, जब प्रकाश किरण किसी प्रिज्म से गुजरती है तो सेवन कलर में क्या होती है? टूट जाती है। तो प्रकाश की इस घटना को वर्ण विक्षेपण कहा जाता है। ठीक है, ये ध्यान रखें। आप स्पीड बढ़ाकर देख लें वीडियो में, धीरे धीरे बोल रहा हूँ, आपको समझ में आ जाए। ये सेवन कलर कौन से होते हैं बेटा? VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. ठीक है, रेड की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है, रेड की तरंग दैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है, वायलेट की सबसे कम होती है। ठीक है, ये बात ध्यान रखें। अगर पूछा जाए टावर में लाल रंग क्यों यूज किया जाता है, डेंजर में लाल सिग्नल क्यों यूज किया जाता है, तो बेटा इसकी जो वेवलेंथ यानी तरंग दैर्ध्य जो है कम होती है, वेवलेंथ कम होती है, यह दूर से दिखाई दे जाता है। बाकी वायलेट कलर अगर यूज करेंगे तो बेटा उसकी तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ बहुत कम होती है, तो फैलता जाता है, क्योंकि वो जो रंग ज़्यादा फैलेगा उसकी वेवलेंथ कम होगी। ठीक है, इस बात को ध्यान रखें। एक होता है पावर ऑफ एकोमोडेशन, आई वाले चैप्टर में है, कलरफुल वर्ल्ड वाले में। पावर ऑफ एकोमोडेशन, सामंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? नेत्र की सामंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? चित्र चित्र के माध्यम से समझाइए। पावर ऑफ एकोमोडेशन पढ़ लीजिएगा आप।
मतलब मनुष्य द्वारा अपनी आंख की फोकस दूरी को समायोजित करने की क्षमता सम, समंजन क्षमता कहलाती है। मतलब आ, जो आई है आपकी उसकी फोकल लेंथ को मेंटेन करने की जो आपकी सेल्फ कैपेसिटी होती है, एबिलिटी होती है, उसे पावर ऑफ एकोमोडेशन कह सकते हैं simple words. Get my point? Definition अच्छे से लर्न करिए बेटा इस वाले को। उसके बाद क्रिटिकल एंगल बेटा आप अच्छे से पढ़ लीजिए। ऐसा क्रिटिकल एंगल क्या होता है जरूर लर्न करिए आप अच्छे से। ऐसा इंसिडेंट एंगल जिसके लिए रिफ्रैक्टिव एंगल 90 डिग्री होता है, ठीक है, ऐसा इंसिडेंट एंगल जिसके लिए रिफ्रैक्टिव एंगल 90 डिग्री का हो वो होता है क्रिटिकल एंगल। तो जब लाइट संघन माध्यम से, जब प्रकाश किरण संघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो हमारा जो आपतन कोण इतना होना चाहिए कि उसके द्वारा बना अपरावर्तन कोण 90 डिग्री का हो। समझ पा रहे हो मेरी बात? तो ये है परिभाषा, डेफिनेशन क्रांतिक कोण की। जरूर पढ़ें, जरूर लिखें कॉपी में, ठीक है, अच्छे से। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का रिलेशन आता है, क्रिटिकल एंगल का रिलेशन किसके साथ? क्रिटिकल एंगल का रिलेशन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ, यानी क्रांतिक कोण का संबंध, क्रांतिक कोण का संबंध अपवर्तनांक के साथ। तो फॉर्मूला होता है एन बराबर one upon sine C, N small N बराबर वन अपॉन साइन सी, इतना लिख देंगे, ये होता है रिलेशन, ठीक है, ये याद रखें, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। आसमान नीला क्यों दिखाई देता है, एक सीधा सा क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, आंसर आप बताएंगे क्या? कहेंगे प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण, या फिर कह सकते हैं atmospheric refraction, scattering of light, जो भी आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाए। ये मेन फैक्टर मैं ऑब्जेक्टिव वे में बता रहा हूँ आपको। आसमान नीला क्यों दिखाई देता है, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, ये भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण तारे टिमटिमाते हैं, ठीक है। और आपसे पूछा जा सकता है, हम्म, तारे टिमटिमाते, ये बात कर लिया आपने। हाँ, पानी में पड़ी पेंसिल हमें उठी उठी दिखाई देती है, ठीक है, ये होता है बेटा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के, रिफ्लेक्शन के कारण, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, ठीक है। इस बात को दिमाग में बिठा के रखें आप बेटा। कभी-कभी उसकी मिरर की रेडियस ऑफ कर्वेचर दे देते हैं, मतलब कि वक्रता त्रिज्या दे देते हैं, कहते हैं किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी या वक्रता त्रिज्या 40 सेंटीमीटर है। Radius of curvature of concave mirror is 40 centimetre, calculate it focal length. समझ पा रहे हैं मेरी बात? मतलब कोई भी मिरर हो, अवतल हो उत्तल हो, अवतल होगा कॉनकेव होगा तो वैल्यू निगेटिव रहेंगी और कॉन्वेक्स होगा, उत्तल होगा तो उसकी बेटा वैल्यू पॉजिटिव रहेगी। तो फॉर्मूला एफ बराबर आर बाय टू होता है। आर की वैल्यू आपको माइनस चालीस दी है क्योंकि अवतल है, कॉनकेव है, दो से डिवाइड कर देंगे, आंसर बीस आ जाएगा। एफ बराबर माइनस बीस सेंटीमीटर आ जाएगा आंसर। इस बात को भी ध्यान में रखें आप, ठीक है बेटा। आप इस बात को ध्यान रखें कि प्रतिरोध किन बातों पर निर्भर करता है, रेजिस्टेंस किन बातों पर डिपेंड करता है, फैक्टर अफेक्टिंग रेजिस्टेंस अच्छे से पढ़ लीजिएगा बेटा। Temperature, pressure, length, area, volume, इन सब बातों पर निर्भर करता है। मतलब प्रतिरोध लंबाई पर, क्षेत्रफल पर, ताप पर, दाब पर, इन सब बातों पर प्रतिरोध निर्भर करता है, ठीक है। किसी भी कंडक्टर का, चालक का टेम्परेचर बढ़ाओगे अगर, तो उसका प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है। ये ध्यान रखें। कहेगा टेम्परेचर, ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध बढ़ता है, घटता है, नहीं बढ़ता, नहीं घटता, कुछ भी ऑप्शन दे। टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, रेजिस्टेंस बढ़ेगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखें बेटा। और हाँ, रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता, विशिष्ट प्रतिरोध जिसको कहते हो आप बेटा, यह जो है मटेरियलिस्टिक प्रॉपर्टी है, तो मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। इस पर टेम्परेचर का ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ता, थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है, पर पड़ता जरूर है। सभी मटेरियल का अच्छा अच्छा थोड़ा थोड़ा प्रभाव पड़ता है, सबके अलग अलग होते हैं। रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता सबसे अलग अलग होती है। और हाँ, एक बात ध्यान रखें, सबसे अच्छा कंडक्टर कौन है? सिल्वर। ये बात ध्यान रखें, ठीक है, ये बात दिमाग में बिठा के रखेंगे आप। और आपसे पूछा जा सकता है, हाँ, एक कूलाम में कितने इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं? How many electron present in one coulomb charge? Then your answer will be six point two five into ten की पावर एटीन, अदर देन इट, इसके अलावा ऐसे लिखा होता है zero point six two five into ten की पावर नाइनटीन। इन दो आंसर को आप ध्यान रखें, यानी आप बहुत ज़्यादा बुद्धिमान हैं। हाँ, एक को वन पॉइंट सिक्स से डिवाइड करते नहीं है, गड़बड़ हो जाता है आंसर। तो अगर आज ऐसा क्वेश्चन, एक कूलाम में कितना इलेक्ट्रॉन है, ध्यान रखें बेटा। एक हार्स पावर बेटा कितने बराबर होता है? तो आंसर होगा आपका सेवन फोर सिक्स, सात सौ छियालीस वॉट, एक हार्स पावर, ठीक है, एक अश्वशक्ति, ठीक। एक किलो वाट घंटा, एक kilo watt hour, one kilo watt hour, ये हिंदी इंग्लिश चक्कर में सब मैटर इधर उधर हो जा रहा है, समझिए। वन के डब्ल्यू एच ये लिखा होता है, ये होता है बेटा three point six into ten की पावर सिक्स वाट। ये आप रटा रटा दिमाग में बिठा के रखिए। कितना मैंने बताया बेटा? आ, बताया मैंने, हाँ, three point six into ten की पावर टेन की पावर सिक्स वॉट. ये बेटा आप फिजिक्स में याद रखें। तो ये फिजिक्स से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया कुछ। आप अभी मैं घूम करके फिर से बता दूँगा आके, बाकी आगे नेक्स्ट chemistry में देखते चल के बेटा। बेटा हाइड्रोनियम आयन कितना होता है बेटा? हाइड्रोनियम आयन बगैर आया ऑप्शन में which of following is hydronium ion. Hydronium ion पहचानिए कौन है, तो आंसर होगा H three O plus, H three O plus, option पे टिक कर देना। इस दुनिया में अगर पूछे दिए गए कंपाउंड्स में कौन एसिड है, एसिड और बेस की पहचान करने का तरीका सबसे अच्छा बताता हूं आपको। इस दुनिया में जिस भी कंपाउंड के आगे एच, जिस भी कंपाउंड की शुरुआत एच से हो, मैक्सिमम अप्रॉक्सीमेट सब जिनकी शुरुआत एच से होगी वो एसिड, ठीक है, कहीं ना कहीं एच प्रेजेंट हो, शुरुआत एच से है तो वो एसिड ही होगा। और अगर कहीं ओ एच लगा इस कंपाउंड में किसी, तो वो बेस होगा। मतलब एच उपस्थित होता है तो अम्ल होता है, ओ एच लगा होता है तो क्षार होता है, बेस होता है। और अगर ये दोनों ना लगे हों तो बेटा दुनिया का वो हर एक कंपाउंड सॉल्ट होता है। क्या होता है वो? सॉल्ट होता है। बेटा ये ऑर्गेनिक chemistry केस में नहीं बता रहा हूँ, केवल इनऑर्गेनिक अकार्बनिक के विषय में, अकार्बनिक ही पूछा जाएगा आपसे, ठीक है। कार्बन वाले में ओ एच लगा होता है उन्हें अल्कोहल कहा जाता है, उन्हें बेस नहीं कहा जाता, क्षार नहीं कहा जाता। दिमाग में बस रखें, कभी टीचर आपके साथ खेल जाता है, खेलता कैसे है देखिए, लिखा होगा K O H, N A O H, C O H का होल ट्वाइस और C H three O H. कहेगा इनमें से कौन क्षार नहीं है, कौन बेस नहीं है, तब आंसर आपका होगा C H three O H, क्योंकि ये मेथेनॉल है, मेथिल अल्कोहल है, ये कोई भी बेस नहीं है, उसमें ओ एच तो होगा लेकिन वो बेस नहीं होगा। सी थ्री एक बेटा क्वेश्चन आता है, आ, इन निम्न में कौन सा एल्काइन है, which of the following is alkyne. तो normally teacher C three H four लिख देता है, C three H four alkyne के नाम से जाना जाता है, ठीक है, ध्यान रखें। मतलब आप लोग को सिंपल ये तो पता है, अगर बुद्धिमान होंगे तो इस क्वेश्चन सुनने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो सी थ्री एच फोर पर टिक कर देना, ये एल्काइन होता है। एल्काइन का मतलब ये होता है, देखो एल्केन की पहचान कैसे होती है, जैसे कार्बन दो है तो हाइड्रोजन छः होंगे, मतलब कार्बन दो है तो हाइड्रोजन छः, कार्बन तीन है तो हाइड्रोजन आठ होंगे, कार्बन चार है तो हाइड्रोजन दस होंगे। देखो दो बढ़कर ही चल रहा डबल से। वैसे ही एल्कीन में तीन कार्बन है तो छह हाइड्रोजन होंगे, चार हाइड्रोजन है तो आठ हाइड्रोजन, सॉरी चार कार्बन है तो आठ हाइड्रोजन होंगे, पांच कार्बन है तो दस हाइड्रोजन होंगे। अगर ऐसा डबल रोल होता है तो यानी कार्बन कार्बन के बीच में कैसा बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, द्विबंध है, इट्स का मतलब वो एल्कीन है। एल्कीन वाले डबल होते हैं हमेशा। एल्काइन का केस क्या है बेटा, डबल से भी दो कम, जैसे कहूं तीन, मतलब दो, ऐसे कहता हूं तीन कार्बन मान लो तुम्हारे पास है तो चार हाइड्रोजन है, तीन का डबल कितना होता है छह, छह से भी दो कम। चार कार्बन है अगर तो कितने होने चाहिए, चार पे, चार पे छह होने चाहिए हाइड्रोजन, यही होता है, चार और छह वाला हाइड्रोजन हो जाता है, एल्काइन कहलाता है। मैंने एल्किल ग्रुप बता दिया है आपको। जब भी, जब भी आप एल्केन से एक हाइड्रोजन रिप्लेस कर देंगे तो बेटा एल्किल ग्रुप बनता है, एल्किल समूह बनता है, ठीक है, इस बात को दिमाग में रखें बेटा आप। उसके बाद बेटा अगर आप बात करें एसिड का पीएच वैल्यू कितना होता है? तो सात से नीचे होता है। पीएच स्केल जो सोरेनसन ने दी थी ना, सोरेनसन वैज्ञानिक ने पीएच स्केल दी थी, जिसमें फोर्टीन कॉलम है, ज़ीरो से फोर्टीन। सेवन पर उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है। आफ्टर सेवन सब क्षार होते हैं, बेस होते हैं, और सात से पहले सभी एसिड होते हैं, अम्ल होते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछता हूँ मज़ाक मज़ाक में आपके पास। तो सेवन न्यूट्रल उदासीन पॉइंट, ज़ीरो से सेवन से पहले तक सब अम्ल होते हैं। बेटा एक कंपाउंड है, मान लो कोई दो एसिड है, मतलब एक एसिड का पीएच है ज़ीरो, एक एसिड का पीएच है तीन और एक एसिड का पीएच है चार, एक एसिड का पीएच है पाँच। बताइए इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड कौन है, सबसे प्रबल अम्ल कौन है? यह देखो मोर पाँच आंसर दे रहे हैं। पाँच नहीं है, जिसका पीएच कम होगा वो ज्यादा एसिडिक होता है। तो जिसका पीएच तीन है वो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है। ये गलती कर सकते थे आप, आप नहीं करेंगे। अच्छा मैं क्वेश्चन और पूछता हूँ आप लोग, आपके साथ दोबारा पूछ लीजिए, हम बता ही देंगे। हाँ ये रंगबाजी आपके अंदर आती है, हमारे अंदर भी आती थी। सुनो, एक कंपाउंड है जिसका पीएच एट है, एक कंपाउंड है जिसका पीएच नाइन है, एक कंपाउंड है जिसका पीएच दस है। बताइए स्ट्रॉन्ग बेस कौन है इसमें? दम लगा दो बेटा। अब आप कह रहे होगे सर इसका तो दस है, फिर आपने इस बार बुद्धिमानी दिखा दी, दस ही सही आंसर है, इसका आठ नहीं होगा क्योंकि एसिड से भी थोड़ी देर तो पहले उभरा है। ठीक है, तो बेस वाले में पीएच ज़्यादा होता है, एसिड वाले में कम होता है, यह ध्यान में रखें। एल्केन का फॉर्मूला पूछा जा सकता है आपसे, इसका फॉर्मूला होता है C N H two N plus two, ये होता है एल्केन का फॉर्मूला। एल्कीन का फॉर्मूला आपसे पूछा जा सकता है तो आप कहेंगे C N H two N, ये एल्कीन का फॉर्मूला होता है। ठीक है, और एल्काइन का फॉर्मूला पूछा जाए तो लिख देना C N H two N minus two, ये हो गया एल्काइन का फॉर्मूला। ठीक है, ये बात ध्यान में रखें बेटा, ये पूछा जाता है आपसे। हम्म, हाँ बेटा सिंबल दिखाए जाएँगे, एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक। बुक खोलो और उनका सिंबल देख लो, मैं ऐसे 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 करूंगा तुम्हें समझ में आएगा, ये ऐसे होता वो ऐसे होता, ऐसे ऐसे नहीं समझ में आएगा। कीटोन का सिंबल सीओ होता है, कार्बोक्सिलिक का सिंबल सी ओ ओ एच होता है। इसकी बनावट देख लीजिए कॉपी खोल के तुरंत, राइट now, okay. उसके बाद अल्कोहल का ओ एच होता है, ठीक है, एल्डिहाइड का सी ओ एच होता है, ये ध्यान रखें, जरूर देख ले, मैं बता दूं अन्यथा फिर तो चिड़िया चुग गई खेत, फिर पछताना, नहीं जानते हैं फिर कहना नहीं बताना। तो ये बेटा आप देख लीजिए फंक्शनल ग्रुप chemistry में इस तरह के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके मिल सकते हैं। बेटा कॉपर के ओर होते हैं, पढ़ लीजिएगा, कॉपर पायराइट, कॉपर ग्लांस, बोल दूंगा C U F E S two, एक होता है copper pyrite, C U two S copper glance. ठीक है, ये हो गया आपके कॉपर के अयस्क, ओर ऑफ कॉपर। एल्यूमिनियम का बेटा एक बॉक्साइट लिख दीजिए, एक क्रायोलाइट लिख दीजिए, क्या लिख दीजिए, एक बॉक्साइट लिख दीजिए और एक क्रायोलाइट लिख दीजिए। ये होते हैं किसके, एल्युमिनियम के ओर। हेमेटाइट, मैग्नेटाइट ये आयरन के ओर हैं, आयरन के अयस्क हैं। F E two O three, F E three O four, okay, ये है आयरन के, लोहे के अयस्क। बेटा कोरिजन और रेंसिडिटी जरूर पढ़ लें आप। हाँ, slow destruction of metal in presence of water and air is known as corrosion. In simple word से हम कह सकते हैं कि ऑक्सीजन और जल की उपस्थिति में धातुओं का धीरे धीरे पतन, मतलब खत्म होना एक तरीके से, हाँ, तो उसे कहते हैं हम कि, अ, कोरिजन, संक्षारण हो रहा है। रैंसिडिटी वही जब भंडारे पूर्ण इकट्ठा करते हो तो कुछ दिनों बाद वो बदबू देने लगती हैं। बड़ा मंगल आ रहा जून में, रेडी हो जाओ। भंडारे पूरे इकट्ठा करना, फिर चेक करना, जब बदबू आने लगे तब कहना ये तो रैंसिडिटी हो गई, ये तो हो गया विकृत गंधिता। पेपर में आता है विकृत गंधिता क्या होता है, तो लिख देना जब हम भंडारे की पूड़ी लाते हैं तो काफ़ी दिन तक खा नहीं पाते और धीरे धीरे वो सड़ने लगती हैं। डोंट राइट, ऐसा ना लिख देना यार तुम लोग, लिख देना मतलब कोई तैलीय पदार्थ, तैली, तैली मतलब जिसमें ते, तेल वसा लगा हो, लंबे समय तक जब रखा रहता है घरों में तो बेटा धीरे धीरे वो ऑक्सीकृत होने लगता है, उसमें बदबू आने लगती है, ठीक है। तो ऐसी घटना को हम विकृत गंधिता कहते हैं, ठीक है, पढ़ लीजिएगा आप। उष्माशोषी अभिक्रिया बताया है, जिसमें इंडोथर्मिक, यार इंडोथर्मिक मतलब एनर्जी चाहिए रिएक्शन को पूरा करने के लिए आपको, ठीक है। और एक्सोथर्मिक यानी उष्माक्षेपी, जिसमें ऊष्मा निकले, जब रिएक्शन कंप्लीट हो तो एनर्जी बहुत ज़्यादा मात्रा में निकले, ठीक है। वीडियो कैसे लग रहा है, मैं बड़ा चिल्ला रहा हूँ, हाथ हाथ हिला हिला के तुम लोगों को बता रहा हूँ, अगर समझ में आ रहा है तो बताना जरूर, कमेंट बॉक्स में बता दे रहा हूँ मैं। हाँ, कमेंट बॉक्स में तुम लोग कमेंट नहीं करते हो, हैं? बता नहीं सकते तुम लोग बाहर, प्रयास भी नहीं करते तुम, ठीक है। अब सुनिए, अभी तुम लोगों ने मैंने चैप्टर नहीं पढ़ाया। साइंस का कोई भी चैप्टर तुम लोग पढ़ोगे, हर चैप्टर में बहुत इंटरेस्ट है, इतना गजब इंटरेस्ट होता है चैप्टर में, तुमको अगर डिटेल में पढ़ाओ तो इतना मज़ा आ जाए। वैसे भी सब्जेक्ट साइंस में तो मज़ा ही आता है, physics पढ़ो, chemistry पढ़ो, biology पढ़ो, कहानी तो यही चलती रहती है। चलो biology पर मूव करते हैं। अच्छा पानी पी लेता हूँ मैं। हाँ, तो अब हम बात करेंगे biology के questions की। बेटा सबसे पहले बताइए हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं? हार्ट में कितने चैम्बर होते हैं, मतलब हृदय में कितने वेस्म हो, वेस्म में बोलते हैं, हाँ वेस्म कितने होते हैं? तो चार होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं? चार, ठीक है, ये बात ध्यान रखें। अच्छा, हमारे शरीर में डबल ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, नहीं पाया जाता है? मतलब दोहरा रुधिर परिसंचरण हमारे बॉडी में है कि नहीं है? है, ठीक है। मतलब हमारे बॉडी में प्योर ब्लड और इम्प्योर ब्लड साथ साथ फ्लो होता है, इसे मतलब डबल ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है हमारा, ठीक है। अच्छा, हमारा क्लोज ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है या ओपन? मतलब हमारा रुधिर परिसंचरण जो खुला तंत्र है या बंद तंत्र है? तो आंसर होगा आपका आंसर होगा आपका बंद है, ठीक है? कॉकरोच में खुला खुला होता है, ठीक है। बेटा पौधे हरे क्यों दिखाई देते हैं? जो ग्रीन प्लांट है वो हरे क्यों है? आई मीन ग्रीन प्लांट बता रहा हूँ, हाँ ग्रीन समझो। तो बेटा उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, हरित लवक पाया जाता है। अच्छा बेटा फोटोसिंथेसिस जो होता है, प्रकाश संश्लेषण, हाँ उसमें ऑक्सीजन किससे निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड से निकलती है या जल से निकलती है, वाटर से निकलती है? पेपर में आता है। तो आंसर क्या होगा? तो बेटा वाटर से ऑक्सीजन निकलती है। किससे निकलती है? वाटर से। वाटर का ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीकरण होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखें, रिडक्शन होता है कार्बन डाइऑक्साइड का इसमें। अच्छा डार्क रिएक्शन कहाँ होती है? अप्रकाशीय अभिक्रिया कहाँ होती है? आंसर होगा ग्रैना। क्या होगा? ग्रैना में होती है। Sorry sorry sorry, my mistake, my mistake. Answer grana में नहीं, स्ट्रोमा में होती है। कहाँ होगी? स्ट्रोमा में। लाइट रिएक्शन कहाँ होगी? ग्रैना में। लाइट रिएक्शन कहाँ पर होगी? लाइट रिएक्शन होगी ग्रैना में। भाव में आ गया। अच्छा बेटा बाइल जूस कहाँ से निकलता है? पित्तरस कहाँ से निकलता है? लीवर से। अच्छा अमोनिया का यूरिया में कौन बदलता है? लीवर बदलता है, ठीक है, समझ पा रहे हो? रुधिर मतलब ब्लड लाल लाल क्यों होता है, रेड रेड क्यों होता है? आंसर होगा हीमोग्लोबिन की वजह से। किसके कारण? हीमोग्लोबिन की वजह से। अच्छा और हाँ पेपर में आएगा, एक लिखा होगा निम्न में कौन सी आनुवांशिक बीमारी है, विच इज जेनेटिक डिसीज। एक ऑप्शन होगा हीमोफीलिया, ऑप्शन बी होगा ये वाला। <laughs> तो बी पे टिक कर देना, हीमोफीलिया देखना, हीमोफीलिया ना हो तो वर्णांधता देखना, कलर ब्लाइंडनेस, ये दोनों होती है बेटा जेनेटिक डिसीज, अनुवांशिक बीमारियाँ, इन पर टिक कर देना। पेपर में आएगा अनुवांशिक बीमारी कौन सी है, तो धड़ाक से टिक करना उसी पर, ठीक है, ये बात दिमाग में रखिए आप लोग। उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है आ, हाँ कि आ, रुधिर में, रुधिर में जो हीमोग्लोबिन होता है, हीमोग्लोबिन देखते हो नहीं, अगर ऑक्सीजन से जब जुड़ जाता है, ऑक्सीजन को अपने में बाँध लेता है, तो उसका नाम क्या होता है? तो आंसर होगा ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या नाम होगा बेटा? ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और अगर कार्बन डाइऑक्साइड को मान ले तो बेटा उसको बोलते हैं कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। क्या बोलते हैं बेटा? Carboxy haemoglobin. माउथ में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? माउथ में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? मुख में यानी बक्कल कैविटी में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। कौन सा? टाइलिन, एमाइलेज भी कहते हैं, टाइलिन एंजाइम पाया जाता है। बेटा अमाशय, स्टमक, स्टमक में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? पेप्सिन पाया जाता है और रेनिन पाया जाता है। कौन सा एंजाइम पाया जाता है? पेप्सिन और रेनिन पाया जाता है। जितने रिलेवेंट क्वेश्चन है मैं बता रहा हूँ आपको। अब बाकी आप विद्या से एक बार टिक ज़रूर कर लिए बेटा हाँ? जो जो क्वेश्चन आपके दिए हैं विद्या में टिक कर लीजिए, आज काफ़ी हद तक गुड कर पाएँगे आप। हम्म तो मैं क्या बता रहा स्टमक बेटा पैनक्रियाज, अग्न्याशय, इसे मिक्स्ड ग्लैंड कहते हैं, मिश्रित ग्रंथि कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें हार्मोन और एंजाइम दोनों निकलते हैं। क्या निकलते हैं? हार्मोन और एंजाइम दोनों निकलते हैं। तो बेटा इसीलिए पैनक्रियाज अग्न्याशय को हम कहते हैं मिक्स ग्लैंड है, ठीक है। हार्मोन कौन सा निकलता है इससे? बेटा अग्न्याशय में पैनक्रियाज में लैंगरहैंस की सेल्स हैं। कौन सी कोशिकाएँ हैं? लैंगरहैंस सेल्स हैं। इनमें alpha beta omega omega cells होती हैं, कोई गामा कहता है। तो अल्फा बीटा जो कोशिकाएँ हैं इनसे हार्मोन निकलता है। अल्फा से निकलता है इंसुलिन, नहीं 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 नहीं, अल्फा से निकलता है ग्लूकागॉन और बीटा से निकलता है इंसुलिन। अल्फा से कौन सा? ग्लूकागॉन, और बीटा से कौन सा? इंसुलिन। इंसुलिन का वर्क होता है, हम जो खाते हैं, जो ग्लूकोज होता है, जो एनर्जी होती है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलना। इंसुलिन का कार्य ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलना, ठीक है, ये इंसुलिन काम होता है। जिस बॉडी में इंसुलिन की कमी हो जाती है बेटा, उनके शुगर लेवल बढ़ जाता है और उनको इंसुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है, गोली खानी पड़ती है, समझ पा रहे हो? तो बेटा फिर ग्लूकागॉन का काम क्या होता है? बेटा जब हम बीमार पड़ते हैं तो हमारी ग्लाइकोजन जो ऊर्जा स्टोर हुई है उसको टूटना पड़ता है ग्लूकोज में हमें एनर्जी मिलने के लिए। तभी तो बिना खाए पे दो चार छह दिन दस दिन हम रह लेते हैं, क्योंकि ग्लाइकोजन फिर ग्लूकोज में टूटता है, एनर्जी मिलती है हमको। और ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में जो बदल दे उसे ग्लूकोगॉन कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्लूकोगॉन कहते हैं। इस बात को दिमाग में आप बिठा के रखें बेटा। हाँ, किडनी कितने तुम्हारे? दो चार दो ना, ठीक है। किडनी के वर्क बताने हैं आपको। तो किडनी क्या टेम्परेचर को रेगुलेट करती है बॉडी के? रुधिर को छानती है, फ़िल्टर करती है रुधिर को, ब्लड को फ़िल्टर करती है। हाँ, ये दोनों कार्य करती है किडनी। ट्रांसपिरेशन कहाँ से होता है बेटा? पौधे में वाष्पोत्सर्जन कैसे होता है? पत्तियों से होता है। अच्छा, पत्तियों के माध्यम और कहीं से नहीं होता है, स्टेम से भी होता है। अच्छा, पत्तियों में क्या होता है? स्टोमेटा होते हैं, रंध्र होते हैं। स्टोमेटा होते हैं, रंध्र होते हैं, उनके अंदर गार्ड सेल होती हैं, ठीक है, ये ध्यान रखें आप। और स्टेम में लेंटिकल्स होते हैं, लेंटिकल्स, इन्हें लेंटिकल्स इंग्लिश में पता नहीं है, हिंदी में लेंटिकल्स ही बोलते हैं, थोड़ा सा ध्यान देना, लेंटिकल्स। तो ये बात दिमाग में बिठा के रखना बेटा आपको। हाँ, और बेटा प्रोटीन पढ़ लेना थोड़ा सा, कार्बोहाइड्रेट पढ़ लेना थोड़ा सा, दिमाग में रखना जरूर, बहुत जरूरी है सब कुछ। और पैरासाइट्स क्या होते हैं, सैप्रोफाइट्स क्या होते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। सोलर कुकर पे फोकस करिएगा, इसमें कौन सा मिरर यूज किया जाता है, कौन सा दर्पण यूज किया जाता है? तो सोलर कुकर में हम यूज करते हैं, सोलर कुकर में कौन सा बेटा? अवतल दर्पण, कॉनकेव मिरर, ठीक है।
ठीक है? इलेक्ट्रिक मोटर किसके सिद्धांत पर कार्य करती है? फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम पर। डिजिक डिस टिक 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 परपेंडिकुलर टीचर है। टिंग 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 टिंग। ठीक है? तो परपेंडिकुलर लेफ़्ट हैंड रूल पे काम वर्क कर रही है, आपके ध्यान रखें इस बात को। और बेटा physics में मैं पहुँच गया, बायोलॉजी वाले भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बता बेटा आपके दंतक सूत्र पढ़ लीजिएगा, दांत के प्रकार पढ़ लीजिएगा आप। इक्कीस तेईस इक्कीस तेईस होता है ना? इक्कीस, एक, दो, वन, टू, थ्री, बटे टू, वन, टू, थ्री, ये होता है मैं आपका डेंटल फॉर्मूला। इंटू टू बराबर थर्टी टू, इतना लिख देना। इंसीजर कैनाइन प्रीमोलर मोलर मतलब कृंतक, रदनक, अग्र चरोड़क चरोड़क, चार दांत होते हैं आपके जब आप ठीक ठाक बड़े हो जाते हो। बचपन में दूध वाले दूध का नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान रखें इस बात को। तो बेटा हाई स्कूल वाले बच्चों, अगर आपको और भी बहुत सारी जानकारी चाहिए तो बेटा हमारे साथ जुड़े रहें और धीरे धीरे बताते रहें कमेंट बॉक्स में, सर हमें ये बता दीजिए। चैप्टर कोई भी कोई भी टॉपिक तुम्हें टफ लगता है तो एक बार समझ लें अच्छे से उसको हमसे। पाचन प्रॉब्लम कर रहा है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम आपका परिसंचरण तंत्र प्रॉब्लम कर रहा है, और कोई भी टॉपिक हो आसानी से समझा जा सकता है। मैं आपको समझा दूं, अच्छे से आप लिख पाएँ। देखो बेटा, डाइजेशन स्टार्ट कहाँ से होता है? बक्कल कैविटी से। माउथ में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता, हाँ कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं कह सकते हम, स्टार्च का पाचन होता है। कार्बोहाइड्रेट का पाचन वो इसे तो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है पूरी तरीके से, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन में बहुत एंजाइम होते हैं। ग्लूकोज को डाइजेस्ट करने के लिए ग्लूकेज, माल्टोज को डाइजेस्ट करने के लिए माल्टेज, सुक्रोज को डाइजेस्ट करने के लिए सुक्रेज। मतलब अगर देखा जाए तो इस तरह से बहुत सारे एंजाइम होते हैं। अब मान लो लैक्टोज, मिल्क पीते हो, लैक्टोज, उसको लैक्टेज एंजाइम डाइजेस्ट कर देता है। बेटा ये सारे एंजाइम हमारे बॉडी में होते हैं, हाँ, जो आसानी से एंजाइम फूड को डाइजेस्ट करते हैं। बेटा हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ कितनी होती है बेटा? कितनी होती है? छः से आठ मीटर के बीच में होती है ना, यदि याद रखें अच्छे से। हमारी एलिमेंट्री कैनाल, पूरी आहार नाल, मुख गुहा से लेकर गुदा द्वार तक, माउथ से लेकर एनस तक, रेक्टम एनस तक कितनी मीटर है? नौ मीटर है, याद रखें इस बात को। बेटा कभी सोचा है स्मॉल इंटेस्टाइन बड़ी क्यों है? स्मॉल इंटेस्टाइन इतनी बड़ी है फिर भी उसको स्मॉल इंटेस्टाइन क्यों कहते हैं? और लार्ज इंटेस्टाइन इतनी बड़ी, उसको बड़ा डाउटफुल है ना कि स्मॉल इंटेस्टाइन को स्मॉल क्यों हो, तो बड़ी है उसको बड़ा इंटेस्टाइन कहना चाहिए। नहीं बेटा, ऐसा है कि लार्ज इंटेस्टाइन को इसलिए लार्ज कहते हैं क्योंकि उसका डायामीटर बड़ा, उसका पाइप मामला डमरू जैसा बड़ा है एकदम, इतना बड़ा होगा, पता नहीं कितना बड़ा होगा। और स्मॉल इंटेस्टाइन का डायमीटर छोटा है, पिड्डी सा इतना सा, टिंग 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 टिंग। तभी आप यहाँ तक जब तक खाना भर नहीं लेते, कहते सुबह नींद नहीं खुलती, कंठ तक खाना भरते। पनीर बन गया ना घर में तो कंठ तक यहाँ तक खाना भर देंगे, जब तक जाता रहे आंगली लगा के भर लेंगे, उसका सो जाएंगे। सर जी नींद नहीं खुली सुबह हमारी। अरे कंठ तक खाना भर लोगे हैं तो नींद कैसे खुलेगी? अल्पाहारी बनना पड़ता है। चलो ठीक है, ये सारी बातें आपके साथ हो रही हैं हमारी। साइंस में और कोई प्रॉब्लम है, सोशल स्टडी में कोई प्रॉब्लम है, पूछ सकते हैं, ज्योग्राफी में, मतलब कुछ भी किसी भी सब्जेक्ट में। मैं बायोलॉजी से हूँ तो मैथ के मैं कुछ नहीं कहने वाला, लेकिन physics, chemistry और biology, history, geography, politics, economics, English, जो भी सब्जेक्ट है आपके, अकाउंट को छोड़ दीजिए, अकाउंट नहीं पढ़ा मैंने, बीओ पढ़ी है, जो भी पढ़ना है आपको हमसे सब पूछिए हमसे, जो भी आपको लगता है ये क्वेश्चन हमें पूछ लेना चाहिए सर से। मैं किसी भी क्वेश्चन को बहुत सिंपल वे में समझा सकता हूँ, कोई भी क्वेश्चन आप हमसे पूछ सकते हैं साइंस में, बस कमेंट करिए, आप बताइए। पीरियोडिक टेबल से मेंडलीफ का और मोसले का नियम जरूर पढ़ लीजिए बेटा, मेरी बात मान लीजिए अच्छे से। होमोलॉगस सीरीज नहीं बताई मैंने, सजाती श्रेणी अच्छे से पढ़ लीजिएगा बेटा, याद कर लीजिए, मैंने नोट्स लिख के दे दिए हैं। बाकी मैं एक बार नोट्स का वीडियो अपलोड करने का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन मैं कर नहीं पा रहा हूँ क्योंकि अब समझ लो रात हो गई है बहुत ज़्यादा। मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोग के लिए। आ, अच्छे से मेहनत करिएगा, अच्छे नंबर लाइएगा, ठीक है। गुड नाइट, मिलते हैं फिर नेक्स्ट मॉर्निंग। हाँ, वन थिंग, चुटकुला सुनना है? सुना दें क्या? ठीक है, चलो एक चुटकुला मेरे स्टूडेंट ने सुनाया था। एक जगह पर बड़ी सभा चल रही थी, एक जगह पर बड़ी सभा चल रही थी, तो मंत्री जी मैक पर आए और उन्होंने दो शब्द बोले, बस दो शब्द, यू नो, दो शब्द, दो शब्द बोले। उतने में पीछे कोई एक था तंबाकू बना रहा था, और जब या ऐसे ऐसे किया तो सब सोचे ताली बजाने, तो पूरी जनता ताली बजाने लगी। मंत्री जी कंफ्यूज हो गए कि ये ताली क्यों बजा रहे हैं हम पर, अभी तो मैंने कुछ बोला भी नहीं। मजा आया? एक चुटकुले पर कितनी बार हंसोगे? एक बार, दो बार, तीन बार, लेकिन एक दुख पर दुखी कितनी बार होते हो? जब दुख की बात करो हमेशा दुखी हो। Don't be try to be happy and मिलते हैं नेक्स्ट मॉर्निंग। पेपर अच्छा करिएगा, बेस्ट ऑफ लक।